Hello students, I am GDS Soni, director of engineers career group. मैं आज फिर आप सबके लिए वीडियो लेके आया हूं और इस वीडियो में जो मैं बात करने वाला हूं वो है JSSC ने जो अभी झारखंड के स्टूडेंट्स के लिए जो वैकेंसी निकाली है उसकी पूरी कंप्लीट जानकारी मैं आपको इस वीडियो के थ्रू दे रहा हूं। सो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और इस चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, because मैं आपके लिए सिर्फ वही वीडियोस लेके आता हूं जिससे आपके करियर को एक नई डायरेक्शन मिल सके। सो आप इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने फ्रेंड्स से शेयर करिए सो that आपके साथ साथ आपके फ्रेंड्स भी जो है इस JSSC की जो नई वैकेंसी आई है जिसमें सिविल के, मैकेनिकल के, इलेक्ट्रिकल के, डिप्लोमा के और बीटेक के स्टूडेंट जो है वो एलिजिबल हैं। तो आप भी जो है अपना सपना पूरा कर सकते हैं अपनी स्टेट में जूनियर इंजीनियर बनने का। सो इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और जानकारी लेते हैं कि इसमें कौन कौन सी स्ट्रीम्स और क्या क्या एज लिमिट और टोटल क्या पैकेज रहेगा, उसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो हमारे पास अभी जो है झारखंड ने जो है अभी रिसेंटली झारखंड कर्मचारी चयन आयोग जो है मतलब JSSC ने जो है अभी नया एक नोटिफिकेशन रिसेंट जारी करा है। इसमें ये बोला गया है कि जो डिप्लोमा लेवल के स्टूडेंट हैं और जिन्होंने उसका बीटेक भी करी है वो भी स्टूडेंट जो है वो इसमें एलिजिबल हैं। तो आगे मैं आपके साथ इसकी डिटेल जो है वो शेयर कर रहा हूँ। ये मैंने ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है JSSC की वेबसाइट पे मैंने वही आपके साथ जारी करा है। तो ये एक ज्वाइंट एग्जाम कंडक्ट करवाया जा रहा है। इस ज्वाइंट एग्जाम में जो है ज्वाइंट लेवल जो एग्जाम है 2021, हालांकि ये एग्जाम का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो जनवरी में स्टार्ट होगा, बट इसका जो एग्जाम है जो 2021 में होना था वही एग्जाम 2022 में कंडक्ट करवाया जा रहा है। सो ये जो भी स्टूडेंट झारखंड से बिलोंग करते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो लोग जो है अपनी स्टेट में अगर जेई बनना चाहते हैं वो कैसे बनेंगे। तो इसमें आपके पास अगर मैं वैकेंसीज के ऊपर बात करूं तो ये जो नोटिफिकेशन है प्योर हिंदी में है। झारखंड के बच्चे तो हिंदी अच्छी तरह से जानते होंगे और उनको ये नोटिफिकेशन बड़े आराम से पढ़ भी सकते हैं वो। अगर मैं अभी यहाँ पे देखूं तो मेरे पास विद्युत का मतलब यहाँ पे जो है इलेक्ट्रिकल इंजीनियर है कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के जो स्टूडेंट्स हैं वो जो वैकेंसीज हैं हमारे पास टोटल 46 वैकेंसी जो है वो इसमें अनाउंस करी गई है। सो अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं तो आपके लिए टोटल 46 वैकेंसी जो है वो दी गई है और इसमें आपको कैटेगरी वाइज वैकेंसी जो है वो भी मेंशन्ड है। डिटेल्ड ब्रोशर के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां पे आपको डिटेल्ड ब्रोशर जो है वो मिल जाएगा। वहां से आप कैटेगरी वाइज वैकेंसी की जो जानकारी है वो वहां से ले सकते हैं। Because मेरे पास थोड़ा समय कम है, उसके हिसाब से मैं जो है जो इंपॉर्टेंट बातें हैं वो इस वीडियो में जो है आपसे डिस्कस करने वाला हूँ। सो अगर आगे हम बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारे पास इसमें इंफॉर्मेशन दिया गया है, वो है हमारे पास ओसेनिक का, मतलब ये हमारे पास जो स्ट्रीम है this is the civil engineering stream. तो सिविल के जो बच्चे हैं ये इनके लिए है। तो सिविल में टोटल जो वैकेंसीज अनाउंस करी गई हैं these are 188 vacancies. Her state की तरह सिविल इंजीनियरिंग की स्टेट में भी बहुत ज़्यादा वैकेंसी जो है, अदर देन सो अगर मैं बात करूं तो 3 टाइम 4 टाइम जैसे वैकेंसीज हर स्टेट में आती हैं, वैसे झारखंड में भी सिविल इंजीनियरिंग के लिए 3 to 4 time vacancy जो है इसमें अनाउंस करी गई है। तो सिविल इंजीनियरिंग के बच्चों के लिए बहुत बड़ा मौका है कि आप जो है इस इतनी बड़ी रिक्रूटमेंट का हिस्सा बन के अपना सपना जो है वो पूरा कर सकते हैं। सो आगे अगर मैं बात करता हूँ तो मेरे पास जो है वो मैकेनिकल की जो वैकेंसीज हैं उसकी जानकारी हम देखते हैं। तो मैकेनिकल में हमारे पास यांत्रिक जो है हमारे पास यहाँ मेंशन करा गया है, तो इसमें मैकेनिकल के जो स्टूडेंट हैं वो एलिजिबल हैं यहाँ पे। तो मैकेनिकल की मैं बात करूं तो 51 वैकेंसी है। तो मैकेनिकल वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। यूजली मैकेनिकल के स्टूडेंट्स की ये कंप्लेंट रहती है कि ना ही हमारी स्टेट में ना ही हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट में वैकेंसीज आती है, बहुत कम वैकेंसीज आती हैं। बट झारखंड के स्टूडेंट्स जिन्होंने मैकेनिकल झारखंड की स्टेट से करा है या वो जो झारखंड से बिलोंग करते हैं, वो स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि वो अभी अपना जो सपना है जूनियर इंजीनियर बनने का एज अ मैकेनिकल इंजीनियर अपना पूरा कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी क्वालिफिकेशन के बारे में आगे जानते हैं, थोड़ी जानकारी लेते हैं कौन कौन से स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। मैंने वर्बली आपको बता दिया है। डिप्लोमा के बच्चे हैं, डिप्लोमा के साथ बीटेक के बच्चे भी कर सकते हैं। यहाँ पे उससे पहले बात करने वाले हैं सैलरी पैकेज को लेके, क्योंकि सैलरी पैकेज बहुत इंपॉर्टेंट होती है और बहुत से बच्चे जो है वो सैलरी पैकेज को देख के भी जॉब ज्वाइन करते हैं। तो उनके लिए बता दूं कि आपके लिए जो मिनिमम जो पैकेज है वो जो फिक्स सैलरी आपको मिलने वाली है वो 35,400 है। मतलब ये आपका स्केल रहेगा। स्टार्टिंग जो प्रोबेशन पीरियड में होता है 35,400 जो है फिक्स होता है। तो बहुत अच्छी जो है इस टाइम पे सैलरी पैकेज स्टार्टिंग आपको दिया जा रहा है। और ये यहाँ पे नहीं है, यूपी में भी, उत्तराखंड में भी, पंजाब में भी, हरियाणा में भी, J&K में, महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, जिस भी स्टेट की बात करें तो प्रोबेशन पीरियड सब जगह पे है और सब जगह पे एक फिक्स सैलरी आपको जो है वो पे आउट करी जाती है। तो यहाँ पे सिमिलरली झारखंड ने भी जो है, JSSC ने भी क्या करा, सेम पैटर्न पे सेम प्लेटफॉर्म पे आपके लिए एक अच्छी वैकेंसी जो सैलरी पैकेज है वो आपको ऑफर कर दिया है। बहुत अच्छी वैकेंसी है, ये सारे स्टूडेंट्स को जो है फिल करनी चाहिए और इसका पेपर की तैयारी करके प्रॉपर इसको अपीयर करना चाहिए, because इसका रिटन एग्जाम होना है। रिटन एग्जाम से आपने बिल्कुल घबराना नहीं है, डरना नहीं है। ENGINEERS CAREER GROUP आपके लिए ऑनलाइन लाइव जो कोर्स है वो लेके आया है। स्पेशली जो स्टूडेंट जो है ऑलरेडी वर्किंग है, जो अपना टाइम डे टाइम पे नहीं निकाल पाते हैं, तो आपके लिए हमने लेट इवनिंग और अर्ली मॉर्निंग के जो बैचेस है वो अनाउंस करने वाले हैं। सो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। अगर आप अपने जॉब के कंफर्टेबल लेवल के साथ आप अपने घर पे बैठ के जो है एक बेस्ट टीचर से अपनी तैयारी करना चाहते हैं और अपनी सिलेक्शन को अश्योर करना चाहते हैं, तो हमारे आप ऑनलाइन लाइव कोर्स जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऑनलाइन लाइव कोर्स में एक मैं बात आपको शेयर करना चाहता हूँ कि हम 100% लाइव कोर्स करवाते हैं। हम इस तरह से नहीं करते हैं कि पहले आपको लाइव कोर्स बोल के एडमिशन करते हैं और उसके बाद आपको रिकॉर्डेड कोर्स थमा देते हैं। हम रिकॉर्डेड कोर्स कोई सेल नहीं करते हैं, हम 100% लाइव कोर्स ही आपको देंगे। हाँ, ये जरूर है कि जो लाइव क्लास आप लगाएंगे बाद में उसकी एज अ रिकॉर्डिंग आप दे सकते हैं। किसी कारण से कंपनी से आपको किसी दिन जल्दी जहां ना छूट पाए, जहां कोई वहां पे ऑफ ना मिल पाए, या किसी कारण से कंपनी में आपको रुकना पड़ गया और आपकी क्लास मिस हो जाती है, तो आपको डरने और घबराने वाली बात नहीं है। उस टाइम पे आपको रिकॉर्डेड लेक्चर भी आपके अकाउंट में अवेलेबल रहेगा। जो लेक्चर आपका मिस होगा या जो आपने अटेंड करा है वो सारे आपके जो लॉगिन है वहां पे आपके पास अवेलेबल होंगे। चंडीगढ़ के जो हमारे बेस्ट टीचर्स हैं जिन्होंने ऑलरेडी पंजाब, हरियाणा, हिमाचल, J&K, Gujarat, Maharashtra, Rajasthan के बच्चों को जो है सिलेक्शन दिलवाई है, ऑनलाइन कोर्सेज के थ्रू सिलेक्शन दिलवाई है, तो आप भी अपना सपना जो है पूरा कर सकते हो। हमारे ऑनलाइन लाइव कोर्सेज में जुड़ने के बाद हमारे जो बेस्ट टीचर्स हैं वो आपको यहीं से आपके घर की कंफर्टेबल से पढ़ाएंगे और आपको जो है वो तैयार करेंगे बेसिक से एडवांस लेवल की तरफ, सो that आप JSSC का जो एग्जाम है उसको क्वालिफाई करके इस साल अपना जूनियर इंजीनियर बनने का सपना जो है वो पूरा कर सकें। सो आगे बढ़ते हैं, आगे जो जानकारी मैं आपको देने वाला हूं, आगे हम डिस्कशन कर रहे हैं। यहाँ पे एलिजिबिलिटी की बात करी गई है यहाँ पे थोड़ी सी, तो एलिजिबिलिटी की अगर मैं डिस्कशन यहाँ पे कर रहा हूं तो एलिजिबिलिटी में ये देखो यहाँ साथ साथ लिखा है कि यहाँ पे हमारे पास किसी भी संस्थान, मतलब डिप्लोमा जहां से मर्जी किया हो सकता है आपने, मींस किसी अदर स्टेट से भी किया हो सकता है। बट इसमें एक स्टेट था जो इस नोटिफिकेशन में ये था कि जिन स्टूडेंट्स ने 10th का जो एग्जाम है, मतलब जब 10th तक बोर्ड है, अगर वो झारखंड बोर्ड से ही कर रहा है तो ही पेपर दे सकते हैं। मींस डिप्लोमा बीटेक अपने जहां से मर्जी कराओ कोई मैटर नहीं करता है, बट आप अल्टीमेटली जो आपकी मिनिमम क्वालिफिकेशन है, जो मैट्रिकुलेशन लेवल की क्वालिफिकेशन है, वो आपने झारखंड से की होनी चाहिए। तो झारखंड गवर्नमेंट का बहुत अच्छा डिसीजन है कि अपनी स्टेट के स्टूडेंट्स को जो है आगे उनको एक फिल्ट्रेशन करने के लिए, उनके लिए एक फैसिलिटेशन करने के लिए, सो that कि उनकी स्टेट के बच्चे जो हैं वो ज्यादा से ज्यादा इसमें हिस्सा ले सकें। सो अगर आप झारखंड स्टेट के हैं तो अल्टीमेटली सी बात है कि वो स्टूडेंट्स ने झारखंड से ही जो अपने 10th की लेवल की जो उसकी बेसिक मैट्रिकुलेशन डिग्री होगी वहीं से ले रखी होगी। और इसके बाद डिप्लोमा जो लेवल है आपका वो आपने जो है सिविल में के स्टूडेंट ने सिविल में किया होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल ने इलेक्ट्रिकल में किया होना चाहिए, मैकेनिकल का मैकेनिकल में किया होना चाहिए। और इसके साथ साथ उन्होंने बोला है कि कोई भी संबंधित शाखा में इसी के साथ में अगर आपने उन उच्च तकनीकी योग्यता जो आधारित करने वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। मींस डिप्लोमा से ऊपर वाला बच्चा जो है, बीटेक है, एमटेक है, चाहे पीएचडी है, कोई भी स्टूडेंट है, वो सारे स्टूडेंट इसमें जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। सो अगर आपने झारखंड से अपने मैट्रिकुलेशन लेवल का जो कंप्लीट किया हुआ है तो आप एलिजिबल हैं। अगर आपने डिप्लोमा, बीटेक कुछ भी आपने आगे करा हुआ है, ये साथ साथ यहाँ पे लिखा हुआ है। स्केल के बारे में हमने बात कर ली है कि 35,400 जो है एक बेसिक पे मैट्रिक जो है स्केल जो आपको मिलने ही वाला है इस केस में। तो एक अच्छा स्केल, पे स्केल के साथ साथ आपको जो है अच्छी अपॉर्चुनिटी भी है अपनी स्टेट में काम करने के लिए। Because मैंने बहुत से बच्चों से जो है डेली बेसिस पे यूट्यूब के थ्रू, फेसबुक के थ्रू, पर्सनली सेमिनार्स के थ्रू, वेबिनार्स के थ्रू मिलता रहता हूं। तो मोस्टली स्टूडेंट का यही गोल होता है कि मेरे को मेरी स्टेट में ही जॉब मिल जाए, वो भी गवर्नमेंट जॉब, वो भी एज अ ऑफिसर जो जॉब मिल जाए, इससे बढ़िया इससे कोई भी बात नहीं हो सकती है। सो अगर आप झारखंड से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं, फर्स्ट टाइम इस चैनल पे आए हैं और JSSC से रिलेटेड फर्दर जो भी जानकारी एग्जाम से आप लेना चाहते हैं, चाहे उससे सिलेबस से रिलेटेड है, एज लिमिट से रिलेटेड है, प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी से रिलेटेड है, चाहे जनरल गाइडेंस से रिलेटेड है, तो आप मेरे साथ मेरे Telegram Channel पे भी जुड़ सकते हैं और मेरे साथ पर्सनली भी जुड़ सकते हैं। और हमारे उसके लिए आप हमारे हेल्पडेस्क नंबर 9855754442 पे जाके पूरी की पूरी जानकारी ले सकते हैं। अगर आप जॉब कर रहे हैं और सपना देख रहे हैं प्राइवेट से गवर्नमेंट में आने का, तो हमारा ऑनलाइन लाइव कोर्स लेना मत भूलिएगा। एक पूरे इंडिया में एक स्पेसिफिक हम ही पढ़ाते हैं जो 100% लाइव कोर्स को जो है मैं आपको गारंटी देता हूं कि 100% सिलेबस जो है वो लाइव में ही आपका कवर करा जाएगा। टीचर आपके साथ लाइव होके आपके डाउट सुनेगा, साथ के साथ आपको जो है तैयार करा जाएगा, प्रिपेयर करा जाएगा JSSC exam के लिए। तो आगे हम लोग जो है वो डिस्कस करते हैं एक एज लिमिट को लेके भी यहाँ पे कुछ पॉइंट्स जहां मेंशन थे। ये एज लिमिट का यहाँ पे दिया हुआ है कि यहां अगर मैं देखता हूं तो 35 इयर्स तक, मतलब जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट्स हैं वो 35 इयर्स तक जो है वो एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। कि बेसिक डिप्लोमा का स्टूडेंट होता है वो अराउंड 20 साल में डिप्लोमा अपना कर लेता है। मींस डिप्लोमा के अगर आपको 5 साल करे हुए डिप्लोमा भी हो गया, 10 साल भी करे हुए डिप्लोमा आपको हो चुका है, तो भी आप एज ए जनरल कैटेगरी जो है वो इसमें एलिजिबल हैं JSSC में। सो अगर आप कोविड की वजह से आपकी जॉब जा चुकी है, जहाँ आपकी पहले जा चुकी थी, बड़ी मुश्किल से अब दोबारा प्राइवेट नौकरी मिली है और अब ये चाहते हैं कि अब ऐसा आपके साथ दोबारा ना हो, कभी ऐसा इन फ्यूचर कभी हो तो आपके साथ ऐसा ना हो दोबारा, तो उसके लिए आपके पास एक अच्छा मौका झारखंड गवर्नमेंट ने दिया है गवर्नमेंट में एज अ जूनियर इंजीनियर काम करने के लिए। सो आप प्राइवेट से गवर्नमेंट में शिफ्ट करिएगा उसके लिए बहुत ज्यादा घबराने की, डरने की जरूरत नहीं होती है। बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो ऑलरेडी प्राइवेट जॉब में कर रहे होंगे, ऑलरेडी कहीं पे वर्क कर रहे होंगे, तो उनका सबसे पहले ये क्वेश्चन होता है कि हम टाइम कैसे निकालेंगे। उससे पहले कि मैं कॉन्फिडेंस लेवल बिल्डअप नहीं कर पाता हूं कि मेरे को 5 साल का गैप है, 7 ईयर्स का गैप है, 10 साल का मेरे को गैप हो चुका है, अब मैं दोबारा से पढ़ना कैसे स्टार्ट करेंगे। तो उसके लिए मैंने आपको बता दिया, आपने बिल्कुल नहीं घबराना है। आपको बेसिक से जीरो लेवल से बिल्कुल पढ़ाया जाएगा। जो JSSC का जो एग्जाम का पैटर्न है उसी के हिसाब से आपको टेक्निकल नॉन टेक्निकल दोनों के लिए जो है वो रेडी करा जाएगा। आगे हम एग्जाम पैटर्न को भी इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा। बाकी नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ जो है वो डिटेल डिस्कशन भी जो है लेके आऊंगा आपके लिए कि कैसे कैसे इसके लिए जो है वो तैयारी करी जा सकती है और किस तरह से इस एग्जाम को जो है फर्स्ट ही अटेम्प्ट में जो है वो क्वालिफाई करा जा सकता है। ये वैसे तो ये नोटिफिकेशन अगर मैं देखूँ तो 73-74 पेजेस की है, बट ज्यादा जानकारी जो है पहले 12 पेजेस में ही आपको मिल जाएगी सारी सारी जानकारी जो है, इंपॉर्टेंट जितनी भी जानकारी इसमें दी गई है। ये देखिए आपके पास यहाँ पे मेंशन करा गया है कि आपका जो कोर्स है, मतलब आपने जिसमें डिप्लोमा किया है, इलेक्ट्रिकल में किया है, मैकेनिकल में किया है, कि आपने सिविल में किया है, उसका 80 प्रश्न, मतलब जो 80 क्वेश्चन जो है वो आपके उसमें से आने वाले हैं, और 20 प्रश्न जो 40 प्रश्न सॉरी जो है वो आपके जो रहेंगे वो आपके जो झारखंड की जीके है, रीजनिंग है, उसके ऊपर रहने वाला सिलेबस है। सो डरने वाली कोई बात नहीं है। This is very common pattern, बड़े वेरी कॉमन सिलेबस, जिसमें से सारी स्टेट में ऐसे ही होता है। किसी में 70-30 होता है, किसी में 80-20 होता है, किसी में 80-40 होता है, किसी में 70-50 होता है। ये state to state, board to board और कमीशन टू कमीशन वेरी करता रहता है। जैसे यहाँ पे 80 + 40 का जो पैटर्न दिया गया कि 80 क्वेश्चन वो 40 क्वेश्चन जो नॉन टेक्निकल के आपको दिए जाएंगे। तो आपको जब आप हमारे पास कोर्स ज्वाइन करेंगे तो हम आपके लिए जो कोर्स प्लान कर रहे हैं, जो करिकुलम डिजाइन कर रहे हैं, वो JSSC के एग्जाम पैटर्न के हिसाब से ही कर रहे हैं। मींस हमारे पास जो आप जब लाइव कोर्स ज्वाइन करेंगे तो आप JSSC का जो डेडिकेटेड बैच है उसी में आप हमारे पास ज्वाइन करेंगे, उसी में आपको JSSC के हिसाब से प्रॉपरली पढ़ाया जाएगा। अगर आप हमारे साथ कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं और इस बार अपना सपना पूरा करना चाहते हैं और फर्स्ट अटेम्प्ट में अपना पेपर निकालना चाहते हैं तो आप हमारे हेल्पडेस्क नंबर 9855754442 पे जाके पूरी की पूरी कोर्स की जो जानकारी है वो हमारे से आप ले सकते हैं। आपको जनरल गाइडेंस अगर चाहिए तो भी आप मेरे साथ Telegram Channel पे जुड़ सकते हैं। Telegram Channel में जुड़ने के लिए जो है आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, वहां पे आपको उसको लिंक मिल जाएगा। ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है मेरे पास, इसका लिंक भी मैं आपको जो ऑफिशियल वेबसाइट का जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो आप वहां से इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को प्रिंट निकाल के अच्छी तरह से भी पढ़ सकते हैं। मैंने प्रिंट निकाल के पहले पूरा स्टडी करके तभी मैंने ये आपको बता रहा हूं इतनी आसानी से। सो आप भी पूरा प्रॉपर प्रिंट निकाल कर सकते हैं। पहले ऑलमोस्ट 12 पेजेस में मैंने आपको बोला था सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो कंप्लीट हो जाती है इस केस में। और बाकी इसके बाद जो है वो सिलेबस की जानकारी दी गई है, तो सिलेबस की जानकारी के लिए मैं आपके साथ अगली वीडियो में मिलूंगा। और मेरी ये कोशिश रहेगी कि जो हमारे डिपार्टमेंटल टीचर्स हैं वो मैकेनिकल के, सिविल के, इलेक्ट्रिकल के, वही लोग आपके साथ आके जो है सिलेबस की जानकारी जो है वो शेयर करें, सो that वो आपको एक बेटर आइडिया, बेटर एक स्ट्रेटेजी बता पाएंगे कैसे आप JSSC exam में फर्स्ट अटेम्प्ट में पेपर जो है वो निकाल सकते हैं। सो हमारे साथ जुड़े रहिएगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, because JSSC exam की जो भी डिटेल इंफॉर्मेशन है वो आपको इस चैनल पे, एक सिंगल चैनल पे, सिंगल प्लेटफॉर्म पे सब कुछ मिलने वाला है। और साथ ही साथ आप हमारे ऑनलाइन लाइव कोर्सेज में जो है जरूर एनरोल करिए। एनरोलमेंट के लिए और कोर्स की जानकारी के लिए जब फर्दर JSSC exam की किसी तरह की गाइडेंस के लिए आप हमारे हेल्पडेस्क नंबर 9855754442 पे जाके अभी कभी कॉल करिए। मैं आगे भी आपके लिए JSSC exam से रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो है वो लेके आता रहूंगा। नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आ जाए, इसके लिए आप हमारे चैनल की जो चैनल है उसको सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और कोशिश करिएगा इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा अपने कॉलेज के जो ग्रुप्स हैं, जो आपके जो जूनियर्स के ग्रुप होते हैं, आपके जो फ्रेंड सर्कल के जो ग्रुप बने हुए हैं व्हाट्सएप ग्रुप, वहां पे भी इस वीडियो को शेयर करिए, सो that जो भी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन है, ऑफिशियल इंफॉर्मेशन है, वो उन तक भी पहुंच जाए। जैसे आपको इंफॉर्मेशन जो है प्रॉपर एक इसमें डिटेल में मिल गई, तो वैसे उन सारे आपके फ्रेंड्स को मिलती रहे। सो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नई जानकारी, नई इंफॉर्मेशन के साथ। Thank you very much.